नमस्कार, प्रणाम, कैसे आप सभी?
तो दोस्तों आप सब देख सकते हैं मैं जहाँ अभी हूँ और वीडियो शूट कर रही हूँ, मैं यूरोप डेनमार्क।
तो आप सभी दुआ कीजिए दोस्तों कि मेरा बेटी का Passport अच्छे से बन जाए और हम लोग भी आए हैं उसी काम से, तो बन जाएगा तो और खुशी होगा जल्दी से। यहाँ पे देख सकते हैं अपने इंडिया का तिरंगा लहर रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। ये है इंडिया एम्बेसी जो कि सामने दिख रहा है, जो झंडे है उसी बिल्डिंग में हम लोग को जाना है। और मैं चलती हूँ आगे में, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और दुआ कीजिएगा कि जल्दी से मेरी बेटी का Passport आ जाए कि हम लोग इंडिया आसानी से आ पाए। यहाँ का लोकेशन कितना प्यारा है देख रहे हैं आप सभी, बहुत अच्छा लग रहा है। और फिर आगे में मैं चलती हूँ, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। और यहाँ पे देख रहे हैं गेट के सामने जाते जाते यहाँ पे लिखा हुआ है सत्यमेव जयते। यहाँ पे सत्यमेव जयते देख करके बहुत अच्छा प्यारा लग रहा है पढ़ के मैं देखी तो। और यहाँ पे भारत का शान है ये भी बहुत बड़ा। और अंदर में फिर मैं चलती हूँ, देखिए आप सभी यहाँ पे देखिए नरेंद्र मोदी जी का फ़ोटो लगा हुआ है, बहुत सारे फ़ोटो लगे हुए हैं अपने इंडिया का। <laughs> हमें तो लगा कि बस कुछ खास नहीं होगा, लेकिन अंदर में जाती गई थी ये सब चीज़ें ना अपने इंडिया का, तो ये सब देख कर के बहुत अच्छा लगा, खुशी हो रही थी। और यहाँ पे देखिए मेरी बेटी कितना ध्यान से वीडियो में देखती हैं, बहुत ध्यान देती हैं। और आप सबके क्या राय है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे देखिए मेरे हस्बैंड का नंबर भी लग चुका है और बारी इनका आने वाला है, वेट कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए कुछ फाइल था दे दिए और दे करके फिर आ गए रिटर्न। और ये बच्ची को देखिए सबसे हाई हेलो करती है <laughs> अंग्रेज़ों लोग से, तो बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे सभी इंडिया के लोग ही आए हुए हैं Passport के कुछ लेकर के।
Okay, I will have to come back with the journalist, yes. You want me to glue this?
आपके पास डैनकॉट होगा?
ये वाला।
डैनकॉट payment आप कार्ड से करेंगे?
I was so we have,
उसमें डीके लिखा हुआ है, घुमा के दिखाएं? नहीं, तो आप बैंक transfer करेंगे यहाँ से और उसका प्रूफ ऑफ पेमेंट निकालेंगे।
so you, sorry? We have nothing written. We are in television, so we don't do that many articles.
Dancot, कितना
And we
ये जो है ना,
पेमेंट करना है?
don't know anything about India.
इसका फोटो ले लें।
तो यहाँ पे देख ही लिए आप सभी को, यहाँ पे मेरा काम हो चुका है और बेबी यहाँ पे खेल रही हैं। और यहाँ से अब हम लोग का काम सब फिनिश हो गया। देखते हैं Passport कब तक आता है। और फिर से मैं <laughs> नरेंद्र मोदी जी को ले ली अपने वीडियो में। और यहाँ से अब हम सारे चीज़ें अपने फाइल यहाँ से बिखरा हुआ है सबको सहियारूँगी, सही से रखूँगी और यहाँ से लेकर के फिर मैं निकलूँगी घर।
और वेट रहेगा कि कब तक आता है, वो भी वीडियो आप सबको मिलेगा देखने के लिए। आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, इसी वीडियो में मिलने वाला है। यहाँ पे देखिए मैं बाहर में निकल चुकी हूँ फिर से इसी तिरंगे के साथ। और यहाँ का कुछ अच्छा अच्छा चीज़ें हैं जो कि आप सबके बीच में शेयर करती रहती हूँ और अपना भी खुशी आप सबके बीच में मैं लाती रहती हूँ। तो अपना आशीर्वाद बनाए रखिएगा। यहाँ पे सत्यमेव जयते, फिर मैं उसी गेट पे आ गई और यहाँ से मैं निकलती हूँ क्योंकि लेट होगा, मेरे हस्बैंड आगे में चल रहे हैं। और फिर देखते हैं क्या होता है, कितने दिन बाद आता है। तो फाइनली फिर से मैं उसी जगह पे आ गई हूँ जिस जगह पे फिर से नेक्स्ट वीडियो में आप सबको मिली थी, इसी वीडियो में सॉरी। और यहाँ पे मैं फिर से आई हूँ खुशियाँ एक और लेकर के कि मेरे बेटी का Passport बन चुका है। जो ईमेल आया था, कॉल आया था कि आपकी बेटी का Passport बन चुका है। और ये मेरे बेटी का ही नहीं, और आगे मैं नहीं बताई थी, बीच में मेरे हस्बैंड आए थे, उनका भी Passport का रिन्यू कराना था, उसका भी खुशखबरी आप सबके बीच में आ चुका है। और उनका पूरा 10 साल का Passport मतलब ख़त्म हो चुका है और दूसरा Passport रिन्यू हो रहा है, वो भी आप सबको देखने को मिलेगा। तो वीडियो में बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे फिर से उसी गेट के सामने मैं आ गई हूँ जो कि आप देख रहे हैं, जो पहले मिली थी। <laughs> तो फिर से अंदर में हम लोग चलेंगे और देखेंगे कि मेरी बेटी का Passport बना और कैसे दे रहे हैं लोग यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे झंडा तिरंगा लहर रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। फिर चलते हैं अंदर में, मैं वीडियो में बने रहिए। यहाँ पे देखिए मेरे हस्बैंड आ चुके हैं फिर से Passport लेने के लिए। यहाँ पे Passport इनको मिल चुका है, साइन वाइन कर दिए हैं, कुछ बातें कर रहे हैं। और ये रहा मेरी बेटी का Passport जो कि आप सबके बीच में आ गया। तो एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपना आशीर्वाद ज़रूर दीजिएगा मेरी बेटी के लिए। और यहाँ पे रहा मेरी बेटी का Passport. और ये किन का Passport है, ये मेरा Passport है जो कि लगा हुआ था उसी में, तो ये भी आप सबके साथ मैं शेयर कर दी। और यहाँ पे ये रहा मेरे हस्बैंड का Passport जो कि न्यू Passport रिन्यू हुआ था, ये वाला Passport है। और ये पुराना Passport है जो कि साथ में ही लगा करके वो लोग दिए हुए हैं। ये 10 साल का Passport इनका सारे ख़त्म हो चुका है जो कि आप देख रहे हैं। <laughs> और ये मेरा Passport रहा। तो ये मेरी बेटी का Passport, इनके लिए ही हम लोग गए थे और फाइनली इनका Passport बन गया। अब आसानी से हम लोग इंडिया इनको लेकर के आएंगे आप सबके बीच और इंडिया जाएंगे मेरी बेटी। और ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, यहाँ पे 4 आपको Passport दिख रहा होगा, पूरा 4 Passport. और 4 Passport में से एक ही Passport जो है वो किसी काम का नहीं है, बट है काम का भी है।
कहेंगे, क्योंकि उसके ज़रिए ये भी बना हुआ है। और 4 passport कंप्लीट। और यहाँ पे देख रहे हैं फिर हम लोग बाहर में निकल चुके हैं। और यहाँ से अब मेरे हस्बैंड प्लानिंग कर रहे हैं कि कहाँ चला जाए, तो आप यहाँ से जाएंगे लोग कुछ खाने पीने के लिए हम लोग। और मैं वीडियो को यहीं पे बंद करूँगी, ख़त्म करूँगी। तो अपना आशीर्वाद देना मत भूलिएगा आप सभी, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मिलती हूँ।